हमस्कार मेज apost서 2020 को आज करें प्रेडिक्स कैं रसी चेक्र की प्रत्थम रसी बेस्स रसी करें यह अजी आपकी जन्म कउन्डी में चंडरह एक नमबर में लिखा है और यह प्रेडिक्सन आपको उसर करने वाला होता कोई भी साल के अंदर 12 एप्र्फेल से लेकर 14 मई के बीच में आपका जन्म हुआ है और जन्मक के सूर्य भी आपके मेस रसी के अंदर है तो भी पेडिक्सिन आपको असर करने वाला है और यदि आपके जन्मक के सूर्य चंद्रा दोनों मेस रसी के अंदर है तो आए जारते हैं आपके लिए दोजार बाईस के अंदर विक्रम समझ दोजार एठतर के अंदर यह डबल इफेक्ट लेके आने वाले ग्रहों की परिष्टेती होगी यदि आपका जन्मका सुझे चंद्रा दोनों शाथ में हैं मेसराशी के अंदर तो कहने का मतलब है कि आपको इसका बहुत प्रेडिक्शन का बहुत जयला असर होगा तो इस प्रेडिक्शन के अंदर हम लंबे चलने वाले ग्रहों की ट्रेंजीट के बारे में बात करते हैं तो सबसे पहले बात करेंगे शनी ग्रह के बारे में तो सनी ग्रेका जो ब्रमण है वो वहीं पर है जो 2021 में है वो 2022 में भी वहीं पर है मकर रासी के अंदर अलाकि शनी जो है वो 29 एपरिल 2022 से लेकर 12 जुलाई 2022 सक कुम रासी के अंदर चलेंगे आपके ग्यारवे स्थान के अंदर कि फिर से वह वक्री होकर आपके दस्वे स्थान में कर्मब स्थान में आ जाएंगे तो सनी का जो ट्रांडिट है दस्वे और ग्यारवे स्थान के अंदर यह business औरsel में progres करवाने वाली ट्रांडिट होगी लाब स्थान में चलनेवाले संब्री है आपके nee बुद्धी करने व मजबूत बन रहा है तो वक्री होने के बाद भी शनी आपकी कर्मस्तान को इफेक्ट करने वाले हैं जिसकी करण बिजनेस और केरियर में यह प्रोग्रेस करवाने वाली ट्राइड है शनी ग्रकी तो गुरुग्रा की ट्राइड देखे तो क्या है गुरु जो है वो बिस नवेंबर से कूम रसी में चलेंगे और 13 एपरिल 2022 से गुरु चलेंगे मीन रसी के अंदर तो जो 11 स्थां में गुरु है 20 नवेंबर 2021 से लिके 13 एपरिल 2022 तक गुरु आपके 11 स्थां में चलने वाला है तो ये गुरू का ट्रांजीट 11 सम में extremely soupful देने वाला है और विवा ही जो जातक है इनको विवा का योग करवाने वाला है जो कोई भी जातक married है शंतान इच्छुक है इनको शंतान की प्रप्ति होगी पढ़ाई करने वाले जातकों का पढ़ाई में progress होगा और love matter में success देने वाली transit है गुरू की 13 April 2022 को गुरू रासी परिवतन करके चलेंगे आपकी रासी से बारवेस्थान के अंदर अब बारवेस्थान है ये गुरू का अपना घर है क्योंकि गुरू की मीन रासी है मीन रासी के गुरू स्वग रही होते हैं तो जिसकी कारण खर्च आपका बढ़ेगा 12 से अंदर आला कि जो खर्च है वह आपका धार्बीक कार्य में आपका खर्च होगा मकान वहान प्रोपरटी इत्यादी डवलपमेंट के लिए आपका खर्च हो सकता हैं माता के लिए हो सकता हैं और कुछ भी सूब कार्य में आप खर्चा करेंगे एडूकेशन के अंदर करेंगे या वीदेश यात्रा प्रवास थार्मिक यात्रा प्रवास के अंदर आप खर्चा ज्यादा करेंगे 13 April 2022 के बाद और ये ट्रांजीट जो चलने वाली है गुरू की वो 13 अपरिल 2022 से लेकर 21 अपरिल लावश तक चलने वाले हैं गुरू मींडरासी के अन्दर एक साल और करीबन एक अपता एक साल और एक अपता गुरू का ट्रांजीट होगा मीन रासी के अंदर तो गुरू सबसे ज़्यादा आपको बेनिफिट करने वाले होगे प्रॉपर्टी मेंडर से क्योंकि गुरू अपने चोथि स्थान के अंदर अपने उच्च घर को देखेंगे करक रासी के अंदर तो गुरू करका ट्रांजीट भी आपके लिए ग्यारवे स्थान के अंदर भी शूम हैं बदलने के बाद भी आपके लिए बहुत शूम हैं और राहू करका जो ट्रांज कितु जो अभी आपके आठे सांग के अंदर चल रहे हैं यह आपके चलेगे सेवन्थ हाउस के अंदर है क्योंकि राहू और कितु उमेशा उल्टा चलते हैं तो अभी जो राहू का ट्रांजीट है वो थोड़ा सा पारिवर एक लिस्टबंस करने वाले हैं लेकिन खास करके जिनका भी जन्मश्वा है मेस रासि में भढ़नी नक्षत्र में ये जातनकों के लिए राहू का जो अभी कृतिका नक्षत्र का ट्रांजीट है यह एक्स्ट्रेमली सूप फन देने वाला है और और अस्वीनी में जिनका जन्मा हुआ है इनके लिए जो राहू का ट्रांजिट है ये थोड़ा सा पारिवारिक समस्या ज्यादा क्रियेट करने वाला होगा और राहू ग्रग का जो ट्रांजिट है कृति का नक्षेतर के अंदर ये ट्रांजिट पांच अक्टोबर 2021 से सुरू हो चुका है जो कि 14 जून 2022 तक चलने वाला है और 14 जून 2022 को राहू भरणी नक्षेतर में ब्रमन करेंगे जो कि 20 जून 2022 से लेकर 20 फरवरी 2023 तक राहू भरणी नक्षेतर में ब्रमन करेंगे जो कि जिनका भी जन्म मेश रासिक के अंदर अश्वीनी नक्षेतर में हुआ है ये जातक हो के लिए तो आपके द्वार के उपर हाथी खड़े कर देंगे हाथी खड़े कर देंगे मतलब आपके यहां लक्षमी जी की पूर्ण कृपा होगी क्योंकि जिनका भी जन्मा हुआ है भरणी नक्षेतर में इनके लिए भी राहू लक्षमी दायक है लक्षमी जी की कृपा करवाने वाले हैं और अश्वीनी वाले जातकों के लिए भी ल अलाकि थोड़ी सी मांसिक यात्ना परेशानी अनेसेसरी टेंशन स्ट्रेस विम्जी कल माइंड होना ये राहू का एक चंद्र की उपर राहू जब चलते हैं तो ग्रहाण योग बोलता है इसको ये थोड़ा सा मांसिक यात्ना परेशानी का अनुबहोग करवाने वाली ट् क्योंकि राहू और चंद्र का जो योग होता है इसको ग्रहाण योग बोलते हैं और जब जनम की चंद्र के उपर से राहू का ट्रांजीट होता है तो चंद्र जोकी मन के कारक है जिसकी कारण ये माइन के उपर सवार हो जाते हैं जिसकी कारण और वैसे भी जो आपकी रासी है ये काल पूरुस में आपका जो स्थान है ये मस्तिस्क का स्थान है माथा का स्थान है हेड का सान है जिस जिसका कंट्रोल है माइन के उपर विचारों के उपर आप जब यहां राहू चलेंगे तो थोड़ा सा माइन को distup तो करेंगे लेकिन इसकी सांती के लिए आपको क्या करना है अपने इस्ट देव या देवी का महत्तम ध्यान बंत्र उपासना करना है आपको एपरिल तक जब तक राहू का जो ब्रवाण है कृतिका नक्षत्र के अंदर एपरिल का जो डेट है 14 जून 2022 तक आपको रोज भेड को खिलाना है फिटिक टुशीप जो बक्रियों के साथ रहता है उसके बाद आप आपको हाथी को खिलाना है जब चलेंगे राहू भर्णी नक्षत्र में 14 जून 2022 से लेकर 20 स्वर्वरी 2023 तक आठ महीना और आठ दिन का जो यह पिरियड है राहू भर्णी नक्षत्र में चलेंगे इसमें आप हाथी को खिलाए रोज खिलाना पॉसिबल ना हो तो मंडे को स्वमवार को और बुद्वार को खास करें अन्य था गाई को रोज थोड़ा सा पका हुआ चावाल गूड उसमें थोड़ा सा सपे टेल रोडिक में डाल कर आप गाई को खिला दें तो रावगर की सांतिय होगी केतू का ट्रांजीट अट्रेस ताब में है तो गूपत अग्नान में जिग्याशा में भुद्धी होगी और केतू बदलने के बाद सेवन्थ होस में चलेंगे जो की थोड़ा सा पार्टनर्शिप के अंदर टेंशन और स्ट्रेस क्रेयेट करने वारे ट्रांजीट होगी क् सेवनथ होस जो है मों धूमपत्य जीवन का स्थान है पार्टनर का स्थान है तो सणी की दस्ति यहां पर चैट वी दस्तवी-दस्ति जो है केतू के आपर होगी जिसके एफक्पक्त के अंदर आपके पार्टनर चाह सा estimates में थोड़ा सा प्रोब्लम आज सकता है और खास करके आपको जो मंत क्यार करना है इस 2022 के अंदर वो इस प्रकार है सबसे पहले तो आपको जो मंत क्यार करना होगा वह 12 अप्रियल दो चलेंगे मीन रसी के अंदर तो मीन के जो सूर्य है वो रासी से बारवे स्थान के सूर्य बनता है बारवे सूर्य में आपको government related matter port, kachari, relation with father यह सब के साथ care करना होगा इसके बाद आपको month care करना होगा 16 July से लेकर 16 August जिसमें सूर्य चलेंगे करकरासी के अंदर तो यह चोथे स्थान के सूर्य बनते हैं एक मैने की यह transit है इसमें भी आपको property regarding कोई भी कारे करना उचीत नहीं होगा और उसके बाद आपको जो month care करना है 16 November से लेकर 16 December जिसमें सूर्य चलेंगे व्रिश्चिक रसी के अंदर तो रासी से आठवे संग के सूर्य में भी आपको life का कोई भी important decision लेने का आता है पारिवार एक मामलों को लेकर financial matter को लेकर तो आपको जलबाजी में नहीं लेना चाहिए यदि आपकी जानकरी में आपके कोई मित्र है मेश रसी वाले तो यह prediction आप उनको जरूर सेर करें और यदि कोई भी आपके फ्रेंड है जिनको आप जानते हों जिनका जन्म हुआ है 15 April से लेकर 14 मई के पीच में ऐसे कोई आपके मित्र है तो भी इनको यह prediction आप भीजिए क् यह ग्रह का effect मेश के शूरे क्या ग्रह जो prediction हमने बनाया है यह effect करने वाला है चैनल के उपर आप नए हो तो सब्सक्राइब करके साथ में बेल का बटन प्रेस कर दें और यदि आप कुछ नया जानने चाहते हैं तो नीचे comment box में comment जरू करें मिलते हैं एक और नए prediction में जल्